हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? होपफुली बहुत ही अच्छे होंगे। तो किसी का कमेंट था कि पानी कितना गर्म होना चाहिए, तो आप अगर ध्यान से देखें तो देखिए इसमें बबल्स आ रहे हैं, है ना। तो पानी बस इसी पर हम बंद कर दें। हालांकि इतना पानी जितना अभी गर्म है ना, बबल्स आ रहे हैं, उतना भी हम नहीं पी सकते हैं, ठीक है। हालांकि जितना मतलब जब पानी से बबल्स आते हैं तो वो उतना तेज़ गर्म पी नहीं मिलता है, ठीक है। आपको उतना गर्म करना पानी ग्लास में डालना है और इसमें मिलाना है ठंडा पानी थोड़ा सा, जितना कि आप पी सको। आपके फिंगर में लगे कि हाँ तेज़ गर्म है और बर्दाश्त भी हो रहा है, गले में मतलब आपको अनुभव होना चाहिए, गले में जाएगा तो मतलब इतना जलेगा नहीं, हम सहन कर सकते हैं, पी सकते हैं। तो आप इतना गर्म पानी पी सकते हैं, ठीक है। और जैसे चाय होता है ना, चाय बहुत तेज़ गर्म होता है, बट उसको सिप सिप करके और फूक फूक के पिया जाता है, ठीक है। तो अगर आपका पानी थोड़ा जल रहा है तो आप वहाँ पर फूक मारो, फिर पानी पियो, ठीक है। तो वो इतना गर्म नहीं होगा कि मतलब अंदर जाके कोई नुकसान पहुँचाएगा, ओके। तो अभी आपको आइडिया हो गया ना कि कितना गर्म पानी पीना है, ओके। इस तरह से आप पी सकते हो। कई लोग का मतलब कमेंट्स आता है कि हर्बल टी में और कौन सा मतलब ऐसा पिए कि जिससे तेज़ी से वेट लॉस हो। तो मैं अभी जो है उसको मना करूँगी क्योंकि गर्मी बहुत भयंकर हो रही है और वैसे ही रूम वो क्या बोलते हैं टेम्परेचर आजकल का बहुत ज़्यादा हाई जा रहा है, ठीक है, गर्मी के कारण। तो मैं नहीं बोलूँगी कि वो सब चीज़ें आप पियो, जैसे धनिया पानी, ज़ीरा पानी, अजवाइन पानी, दालचीनी पानी, ये सब की तासीर बहुत गर्म होती है और टेम्परेचर भी बहुत गर्म हो रखा है अभी गर्मी के कारण, ठीक है। हमारी बॉडी भी हीट कर रही होती है गर्मी के कारण, तो वो आपको नुकसान कर सकता है। तो बेस्ट है आप ये नॉर्मल जो सादा पानी है इसको गर्म करके पिएं, ठीक है। इससे भी आपका बेली फैट कम होगा, आपका वेट लॉस होगा, आपका पेट साफ होगा। बट हाँ, जो फर्स्ट वाला पानी है ना, मतलब पहला सुबह का पहला पानी, आप उसको बिना ब्रश किए, बिना फ्रेश हुए, आप आइए किचन में, उठिए, आइए किचन में, उसको गर्म करिए और पीजिए, ठीक है। तो जिनको भी कब्ज़ की समस्या या फिर जिनका भी पेट साफ़ नहीं होता है, उनकी ये प्रॉब्लम भी दूर होगी। गर्म पानी के बहुत सारे फ़ायदे हैं। गर्म पानी पीने से हमारा जो पाचन है उसको ठीक करता है, ठीक है। तो गर्म पानी पीने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, बेली फैट को कम करता है, वेट भी कम करता है और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, ठीक है। जिनका भी पेट साफ़ नहीं होता है उनका बहुत ही अच्छे से पेट साफ़ होगा जब आप खाली पेट गर्म पानी पिएंगे, जब आप फ्रेश नहीं हुए रहेंगे तो। उसके पहले अगर आप गर्म पानी पिएंगे ना तो बहुत ही अच्छी तरह आपका पेट साफ़ होगा और मतलब 10 से 15 मिनट में आपको टॉयलेट जाने की ज़रूरत पड़ेगी और बहुत ही अच्छी तरह पेट साफ़ होगा फिर। तो आप लोग गर्म पानी मॉर्निंग में कुछ भी मतलब खाने पीने से पहले आपको गर्म पानी पीना है, ठीक है। तो देखिए मैं बादाम खाई हूँ और मेरे सामने मेरी सास बैठी हुई थी तो मैंने उनको भी दिया, उठ के खड़ी हुई थी ना तो वो बैठी हुई है सामने, तो उनको दिया बादाम, मैं खाई। और उसके बाद से अभी मैं फ्रूट्स ले रही हूँ क्योंकि जिम जाना था। तो जिम जाने के पहले मैं ये फ्रूट्स लेती हूँ या फिर चने लेती हूँ। तो जिस दिन मतलब मतलब हर रोज़ चने खाने का मन नहीं होता, जिस दिन मेरा मन होता है तो मैं चने खाती हूँ, नहीं तो फ्रूट्स खाती हूँ। इसको खा करके फिर मैं जिम जाती हूँ, एक्सरसाइज करती हूँ, ठीक है। और कई लोग का कहना था कि आ, हम पूजा पाठ करने से पहले कैसे खा लें, मतलब एक्सरसाइज करना है, एक्सरसाइज करने के बाद नहाते हैं, उसके बाद पूजा पाठ करते हैं, तो पूजा पाठ करने के पहले आ, कैसे कुछ खा लें, तो वो आपको मैनेज करना है। आप नहा धो के पूजा पाठ करने के बाद आप एक्सरसाइज करिए, वो आपका शेड्यूल है, मैं उसमें नहीं आपको कोई सजेस्ट कर सकती, ठीक है। आप चाहें तो दोपहर में भी कर सकती हैं एक्सरसाइज, लंच करने के पहले। आप चाहें तो शाम को कर सकती हैं एक्सरसाइज, ठीक है। डिनर करने के पहले आप एक्सरसाइज उस टाइम पे भी कर सकती हैं। पेट थोड़ा खाली होना चाहिए, बहुत भरा नहीं होना चाहिए, उसमें एक्सरसाइज करने मिलता है और प्रॉब्लम्स भी होती है, मतलब खाना लेकर के पेट में और जंपिंग वगैरह टाइप का एक्सरसाइज होता है तो उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, आप मतलब अनकंफर्टेबल रहोगे। तो कहने का मतलब यही है कि तीन चार घंटे बाद आप एक्सरसाइज किया करें खाना खाने के, ठीक है। और मेरे ख़्याल से पूजा पाठ जो है वो हम फ्रूट्स खा कर के, अगर हम फ्रूट्स खा रहे हैं तो फ्रूट्स खा कर के भी नहा धो कर के पूजा किया जाता है। अपना सबका एक श्रद्धा होता है, ठीक है, सबका एक तौर तरीका होता है। आ, मैं बहुत ज़्यादा इस पर सजेस्ट नहीं कर सकती, आप अपने हिसाब से उसको आ, सही करो, ठीक है। हर किसी के घर का रूटीन और हर लोगों का जो सोच होता है वो अलग-अलग होता है, किसको किस तरह की श्रद्धा पसंद है, तो मैं बहुत ज़्यादा उसमें वो सजेस्ट नहीं कर सकती। जैसे लोग दुकान पर जाते हैं, पूजा वगैरह करते हैं, तो घर से खाना खा कर ही जाते हैं ना, दुकान पर पूजा करते हैं, है ना। जैसे जिनकी शॉप वगैरह है तो वो लोग तो नाश्ता खाना सब खा के पी के फिर जाते हैं तो पूजा करते हैं, शॉप पे ऐसे ही तो नहीं चले जाते ना। तो सबकी श्रद्धा अलग-अलग है, वो अपने हिसाब से आप मैनेज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं बना रही हूँ मूंग दाल की खिचड़ी। तो देखिए मूंग की जो है, मूंग दाल जो है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा है और तीन चार चम्मच सिर्फ चावल है, वो भी चावल ब्राउन राइस है। इसमें क्या कुछ मैं डाल रही हूँ, ये देखिए लौकी थोड़ी सी मैंने डाली है, टमाटर लिया है, हरी मिर्च लिया है और लहसुन लिया है। ये सब मैं इसमें खिचड़ी में डाल करके बनाऊँगी।
बट मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगी कि सब्ज़ियाँ बहुत ज़्यादा ऐड ना करें क्योंकि बहुत ज़्यादा भारी हो गया था। ये खिचड़ी जब मैं खाई थी ना तो मेरा पेट बहुत भारी भारी सा हो गया। खिचड़ी का मतलब थोड़ा सा हल्का होना चाहिए। मैंने सोचा थोड़ा इसको हेल्दी बना दें सब्ज़ियाँ वगैरह डाल के, बट ये थोड़ा भारी हो गया था। तो आप बहुत ज़्यादा सब्ज़ियाँ मत डालें, ठीक है। इस तरह से इसमें देखिए मैंने सब डाल दिया, एक ही में पानी डाल दिया, इसको बिना तेल के बनाना है, कोई तड़का वड़का इसमें नहीं देना है। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और <coughs> थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया इसमें। और <coughs> भगोने में अगर हम किसी भी चीज़ को बनाते हैं खुले बर्तन में तो वो खाना बहुत हेल्दी होता है। इधर मैं सब्ज़ी बना रही हूँ घर वालों के लिए, आलू परवल टमाटर की, ठीक है। आ, कुकर में ना बना करके अगर आप कोई चीज़ ऐसे बर्तन में बनाते हैं तो वो ज़्यादा हेल्दी होता है, तो इसलिए मैंने भगोने में बनाया है। बट यही है, भगोने में बनाने का और कुकर में बनाने का थोड़ा फ़र्क होता है। आ, कुकर में जो है बहुत अच्छी तरह से गल जाता है, भगोने में इतने अच्छा तरह से गलता नहीं है। और मूंग दाल जो मेरा था वो छिलके वाला था, ठीक है, मैंने उसको रात भर भिगो दिया था, फिर मैंने खिचड़ी बनाया कि आराम से मतलब गल जाएगा, अच्छे से पक जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लंच टाइम हो गया था तो मैंने खिचड़ी ले ली है और थोड़ी सी धनिया की चटनी, धनिया टमाटर की चटनी ली है।
हेलो, तो दो बज रहा है और मैं अपना लंच ले ली हूँ। इसको मैं खा लूँगी, भूख लगी हुई है। अभी जस्ट मैं वोट डाल के आ रही हूँ, आज मेरे वहाँ वोटिंग हुई है। तो हम लोग एक बार सुबह में गए हैं सात बजे, तो सात बजे गए हैं, इतनी भीड़ कि मतलब डेढ़ दो घंटे बाद नंबर आता। तो हम लोग चले आए हैं क्योंकि मुझे खाना भी बनाना था, इतने देर मैं वहाँ पे रुक भी नहीं सकती। तो ये हुआ कि हम लोग दोपहर में जाएंगे धूप में, धूप में कोई नहीं रहेगा। और सच में बिल्कुल भीड़ नहीं था, हम लोग गए हैं पाँच मिनट में चले आए हैं, मतलब लाइन भी नहीं लगाना पड़ा, बस गए हैं तुरंत रूम में घुस करके फिर दे करके चले आए। <laughs> दोपहर में जाने का ये फ़ायदा हुआ कि बहुत देर तक रुकना नहीं पड़ा है।
तो रिंकू से साहब का कहना है कि मॉर्निंग में एक्सरसाइज करना, साइकिलिंग चलाना सही है या फिर शाम को। जैसे शाम में आप एक्सरसाइज करना चाहते हो या फिर सुबह में साइकिलिंग करना चाहते हो, क्या उसका आप टाइमिंग पूछ रहे हो। तो देखो एक्सरसाइज और साइकिलिंग का जो भी है ये भी एक्सरसाइज में ही आता है, उसका कोई टाइमिंग नहीं है। आप कभी भी जब आपके पास टाइम हो, जब आप कंफर्ट हो तो कर सकते हो, ठीक है, वो अपने मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हो। वैसे आ, साइकिलिंग जो है आप सुबह में भी कर सकते हो, शाम को भी कर सकते हो, एक्सरसाइज शाम को सुबह जब भी आप कर सकते हो, ठीक है, उससे कोई वो नहीं है।
एक सदाब करके आईडी है, सदाब मतलब उनका नाम है सिस्टर का, तो उनका कहना है कि ग्रीन टी कब पी सकते हैं, मतलब उनके पास छोटा बेबी है अभी, तो छोटा बेबी है तो ग्रीन टी कब से पीना स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखो, पहले तो छः महीने तक जो बच्चों को मतलब फीड कराया जाता है, तो तब तक तो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं खाई जाती है कि जो अनहेल्दी हो या फिर बच्चे को कुछ नुकसान करे, ठीक है। अगर आपका बेबी छः महीने के ऊपर का हो गया है तो आप एक टाइम ग्रीन टी पी सकते हो। आ, कोई भी चीज़ मतलब छोटा बेबी है, सीमित मात्रा में आप करेंगी, खाएंगी, पिएंगी तो वो नुकसान नहीं करेगा, ठीक है। अदरवाइज़ आप अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हो एक बार कि आप कब से ग्रीन टी पी सकते हो। तो यहाँ पे देखिए, ये शाम का टाइम है और मैं बना रही हूँ पुड्डू। पुड्डू और अप्पे इसको बोलते हैं। ये सूजी का होता है। सूजी में दही डाल के, प्याज डाल के और शिमला मिर्च, आप इसमें गाजर भी ऐड कर सकते हो, मटर भी ऐड कर सकते हो। तो मैंने वो सब नहीं डाला था क्योंकि वो सब था भी नहीं। तो मैंने शिमला मिर्च डाला था, प्याज डाला था और लहसुन लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें डालना होता है और हरी मिर्च और दही। तो मैंने एक एक पैकेट मट्ठा डाला हुआ था, तो वो काफ़ी अच्छा टेस्टी बना था। तो आप दही भी डाल सकते हो, मट्ठा भी डाल सकते हो। ये सब डाल करके, नमक स्वाद अनुसार डाल के, पानी डाल करके उसको बैटर एक थोड़ा थिक बैटर तैयार करते हैं, फिर इसको पुड्डू वाले बर्तन में बनाते हैं। <coughs> तो ये शाम के टाइम में नाश्ता था। ये देखिए बहुत टेस्टी लगता है, इसको आप चटनी उटनी के साथ खाइए, अच्छा लगता है। तो डियर मैं आपको ये सजेशन दूंगी कि आ, आप मतलब ग्रीन टी सोच रहे हो कि ग्रीन टी पीने से मेरा एकदम तेज़ी से वेट कम हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ग्रीन टी हमारे मेटाबॉलिज्म को सही करता है और वो बस हेल्प करता है थोड़ा सा वेट को कम करने में, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है वो, ठीक है। जब हमारा मेटाबॉलिज्म जो है वो बूस्ट होता है, फास्ट होता है, तो हमारा जो खाना है वो आसानी से पचता है, जिसकी वजह से हमारा वेट कम होता है, ठीक है। <clears throat> तो आपको मैं सजेस्ट करूँगी, आपका छोटे बेबी है तो ये सब चीज़ें आप ना पियो, उसकी जगह पे आप गर्म पानी पियो। खाना खाने के एक घंटे बाद आप गर्म पानी पियो, थोड़ा तेज़ गर्म पानी, तो उससे आपका जितना फ़ायदा ग्रीन टी करेगा ना, उतना ही फ़ायदा उससे कहीं ज़्यादा अच्छा है पानी, सादा गर्म पानी, ठीक है। तो आप वो पिया करें। तो यहाँ पे देखिए पुड्डू हमारा बन के तैयार हो गया है और यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ अपना। मैंने उसमें ऑयल नहीं लगाया, घर वालों के लिए मैं बनाई थी तो उसमें ऑयल लगाई थी इसके बर्तन में। अपने लिए बनाई हूँ तो मैं ऑयल नहीं लगाई हूँ, इसी में जो थोड़ा बहुत लगा था ना, मैंने सोचा कि उसी में मैं अपना बनाती हूँ।
तो ये फ़ायदा करेगा मतलब क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं खाना है अभी हमें। तो एक तो नॉन स्टिक पैन है तो इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और इतना सारा मैंने पुड्डू बनाया था ना मात्र एक से डेढ़ चम्मच ऑयल लगा होगा मतलब घी से बनाया था, एक से डेढ़ चम्मच घी लगा होगा। <laughs> तो ये हेल्दी ही था, घर वालों के लिए भी उतना नुकसान नहीं था। <coughs> तो यहाँ पे देखिए, मैं सोच रही थी ना पता नहीं मेरा ये पलटेगा कि नहीं, कहीं चिपक ना जाए, बट नहीं, अच्छे से पलट गया है। <laughs> तो इसको मैं खाई थी, तो ये कोई नुकसान नहीं किया फिर, क्योंकि ऑयल नहीं है। ऑयल में चुपड़ चुपड़ के चीज़ें बनाओ तो वो नुकसान करता है। बाकी इस तरह से बहुत ही थोड़े से ऑयल में चीला वगैरह आप बना के खा सकते हो। कोई भी अपना डाइट वाला चीज़ है ना, कम से कम तेल डालो, एकदम थोड़ा सा चुटकी भर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं चार पीस ली हूँ, क्योंकि दो मैं ऑलरेडी किचन में ही खा ली थी ऐसे ही बनाते हुए, सबको दे दी थी, फिर ऐसे ही मैं बना के मतलब ऐसे ही खा ली थी। <laughs> तो अभी मैं इसको खा लूँगी और ये हो गया है मेरा डिनर, ठीक है। एक आईडी है आलिया बाबू करके, तो उनका कहना है कि दी मैं एक्सरसाइज करती हूँ तो मुझे पसीना नहीं होता। तो आपको पसीना कैसे नहीं होता है? इतनी भयंकर गर्मी में आपको पसीना नहीं होता है? या तो आप एक्सरसाइज बहुत आराम आराम से करते हो या फिर पूरे स्टेप्स नहीं करते होगे तो इसलिए नहीं होता होगा। कहीं ऐसा तो नहीं आप एसी पंखा चला करके करते हो, तो एसी तो बिल्कुल भी नहीं चलाना है। पंखे भी अगर आप चला रहे हो तो स्लो करके, बहुत तेज़ पंखा चला करके पंखे के जस्ट नीचे नीचे एक्सरसाइज नहीं करना है, साइड में करना है, ठीक है। हम लोग भी एक्सरसाइज करते हैं ना तो एसी वगैरह सर बोलते हैं एसी चलाते गर्मी बहुत होती है, तो हम लोग मना कर देते नहीं एसी मत चलाओ, क्योंकि जो हम एक्सरसाइज कर रहे हैं ना तो स्वेटिंग होनी चाहिए, हमारी बॉडी से पसीना जो है वो बाहर निकलना चाहिए, ठीक है। तो आपको पंखे के नीचे बिल्कुल नहीं एक्सरसाइज करना है और एक्सरसाइज के सारे स्टेप्स पूरा करिए, 45 से 50 मिनट एक्सरसाइज करिए, क्यों नहीं गर्मी होगा, आराम से होगा। गर्मी होना मतलब बॉडी हीट होना चाहिए, पसीना बाहर निकलना चाहिए, गर्मी होना चाहिए, तो फ़ायदा करता है एक्सरसाइज, वेट कम होता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। ये रहा आज का रूटीन। होपफुली आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, लाइक करिएगा और न्यू होंगे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक अच्छे से व्लॉग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.